नमस्कार, प्रथमेश चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे रा, राशि तुला की। तो तुला राशि जो होती है वो राशि चक्र की सातवीं राशि होती है। इसका स्वामी शुक्र होता है और ये वायु तत्व की राशि होती है। अगर बात की जाए तुला राशि के तो ये लोग बहुत मिलनसार होते हैं। ये किसी भी विवाद में पड़ते नहीं है, ये विवाद से दूर रहना पसंद करते हैं। सबको साथ लेकर चलना, सबकी खुशी के साथ आगे बढ़ना इन्हें पसंद होता है। आदर्शवादी सोच के होते हैं। हवा में सपने बहुत बुनते हैं। आंखों ही आंखों में सपने देखेंगे कि हाँ हम ये करेंगे, ये होगा, वो होगा। सपने बुनिए, सपना बुनना अच्छा होता है, पर उसे धरातल पर भी लाने की कोशिश कीजिए, क्योंकि जो तुला राशि वाले होते हैं ना, उनमें बहुत काबिलियत होती है। किसी भी चीज को पाना चाहें तो ये पा ही लेते हैं। शुक्र की राशि है, ग्लैमर बहुत होता है इनमें। महंगी और अच्छी चीजें इन्हें पसंद आती है। महंगे कपड़े, महंगे परफ्यूम, ये इनके शौक होते हैं। ये इनका रोमांटिक जीवन जो होता है ना, वो बहुत अच्छा होता है। साथी को खुश करना जानते हैं। अब चाहे वो प्रेम जीवन हो या उनका वैवाहिक जीवन, अच्छा ही रहता है। अगर करियर की बात की जाए तो ये फैशन डिजाइनर, प्रशासनिक अधिकारी, इंटीरियर डेकोरेट ऐसे या फिर वकील या फिर शुक्र के क्षेत्र में कोई भी कार्य हो, ये अच्छे से कर सकते हैं। वैसे ये नटखट होते हैं, थोड़े चंचल होते हैं और हंसमुख स्वभाव के होते हैं और इस चारों तरफ खुशियां लाना इनको पसंद होता है। ये जहां भी जाते हैं बस खुशियां ही खुशियां फैलाते हैं। छल कपट नहीं होता इन्हें, इन्हें पसंद भी नहीं। दूसरों की भावनाओं के आदर करना, उनकी समस्याओं को सुनना और उनकी समस्याओं का हल निकालना इन्हें पसंद होता है। ये सबके साथ मिलजुल कर रहते हैं और दूसरों के भलाई के लिए हमेशा आगे रहते हैं। दूसरों की सहायता हमेशा करते हैं। और जब इनकी समस्या, तो कभी-कभी ऐसा होता है ना कि लोगों की इतनी समस्याएं सुनते हैं कि और लोगों की समस्याओं में इतना फंस जाते हैं कि ये खुद कभी-कभी परेशान हो जाते हैं, थक जाते हैं और अपनी समस्याओं के बारे में ज़्यादा सोच नहीं पाते। तो हम तो यही कहेंगे कि आप अपने बारे में भी कुछ सोच लीजिए तो अच्छा होगा। वैसे आपका जो होठ और जो माथा है ना, उसमें आत्मविश्वास झलकता है।
आप तुला राशि की जो महिलाएं हैं बहुत ग्लैमरस होती हैं। कोई भी एक बार उन्हें मुड़कर जरूर देखेगा, चाहे वो शारीरिक से ज्यादा सुंदर ना हो, लेकिन उनमें आकर्षण बहुत होता है। तुला राशि के लोग विनम्र होते हैं, निष्पक्ष होते हैं, कभी किसी को धोखा नहीं देते और हमेशा दूसरों की मदद के लिए कुछ ना कुछ करते ही रहते हैं। किसी के झंझटों में पड़ना नहीं चाहते, स्वतंत्र जीवन जीना चाहते हैं, हर किसी की मदद करते हैं। बिना मतलब के टोका टाकी इन्हें पसंद नहीं होती, ना ये करते हैं ना ही ये चाहते हैं कि इनके जीवन में बिना मतलब के फालतू में कोई टोका टाकी करे। और ये चाहते हैं कि सभी लोग शांति रहें और इन्हें भी शांति से रहने दें। बिना बात की लड़ाई इनको पसंद नहीं होती, इनको अकेलापन बिल्कुल पसंद नहीं, सबके साथ मिलजुल कर रहते हैं, खुश रहते हैं, महफिल की जान होते हैं। किसी भी महफिल में चले जाएं तो बस क्षमा बन जाता है इनके आने से। ये महंगे वस्त्र इन्हें पहनना पसंद होता है और अच्छी लाइफ जीना चाहते हैं, लग्जरी लाइफ जीते हैं। दोस्तों के बीच ये समझो बैठ जाएं तो सबसे आकर्षण का केंद्र यही होंगे। बातें खूब बना लेते हैं और हंसी ठिठोली और ये चंचल स्वभाव इनका इतना निष्कपट होता है कि सभी इनके लोग आकर्षित हो जाते हैं। वैसे पैसे की इनके पास कोई कमी नहीं होती और ये क्या है ना, कभी-कभी फजूल खर्ची कर देते हैं दिखावे के चक्कर में। खासकर जो तुला राशि के पुरुष होते हैं ना, महिलाओं के चक्कर में ज़्यादा ही खर्च कर देते हैं। तो हम कहेंगे ऐसा ना करें तो अच्छा है। वैसे शनिदेव इनके देव होते हैं, अगर ये उनकी पूजा करें, ज़्यादा नहीं, ओम शनि शनिश्चराय का जाप करें और शनि चालीसा का पाठ करें तो सब ठीक होगा। बात करें इनके स्वास्थ्य की तो इन्हें रीढ़ की हड्डी में दर्द हो सकता है, गुर्दे की परेशानी हो सकती है, एक्जिमा की परेशानी हो सकती है, ज़्यादा कमज़ोरी भी इन्हें हो जाती है। इन्हें लगातार अपने वजन की तरफ ध्यान देना की ज़रूरत होती है। मिठाई से बचना चाहिए, घबराहट और चिड़चिड़ापन से बचना चाहिए और नहीं तो गंभीर परेशानियों में फंस सकते हैं। इनका भाग्यशाली रंग नीला हरा होता है। भाग्यशाली स्टोन नीलम और फिरोजा होता है। इनके स्वामी ग्रह शुक्र होते हैं और जो इनके भाग्यशाली दिन होता है वो शुक्रवार शनिवार होता है। भाग्यशाली संख्या छः, पंद्रह, चौबीस, तैतीस, बयालीस होती है। भाग्यशाली रंग नीला और हरा होता है।
आशा है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद।